हेलो एवरीवन, मैं ROSHAN SIR आपका स्वागत करता हूं पावर जनरेशन के ऑनलाइन क्लास में। हम लोग यूनिट टू पढ़ रहे थे और यूनिट टू में thermal power plant पढ़ रहे थे और प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको बताया था site selection of thermal power plant, मतलब thermal power plant के लिए हम किस तरह से साइट का सिलेक्शन करेंगे। और आज के सेशन में हम लोग पढ़ेंगे, अब साइट का सिलेक्शन हो चुका है, कहाँ thermal power plant बैठाना है, तो अब हम लोग क्या करेंगे, उसका block diagram पढ़ेंगे। तो block diagram of thermal power plant जो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है और ये हमेशा शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में आ सकता है, तो बड़ा ध्यान से इसको समझेंगे। और देखिए आपको क्या करना है, बस अच्छे से सारे डायग्राम को समझना है कि कौन कब कैसे अरेंज होगा, क्योंकि आप याद नहीं ऐसे कर पाओगे, पर अगर आपके दिमाग में बैठ जाएगा कि कैसे कैसे अरेंजमेंट हो रहा है तो आप फाइनली उस तरह से उसको एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं block diagram of thermal power plant. ठीक है, तो करेंगे क्या, मैंने यहाँ एक block diagram बनाया है, आपको भी इसी तरह का बनाना है, जिससे कि हम पहले से बना दिए, जिससे मेरा टाइम क्या होगा, कम लगेगा। तो करना क्या है, तो सबसे पहला याद रखना है कि thermal power plant में जो सबसे मेन जो इक्विपमेंट होता है वो है बॉयलर। बॉयलर का मतलब ये नाम से पकड़ में आ रहा है, बॉयलर मतलब बॉयल करने वाला चीज। तो एक ऐसा क्लोज्ड वेसल जिसके अंदर वाटर को स्टीम में कन्वर्ट किया जाता हो with the help of heat, ऐसे सारे डिवाइसेस को हम लोग क्या कह रहे हैं, बॉयलर कह रहे हैं। ठीक है, तो सबसे पहला एक बॉयलर होगा। तो बॉयलर से पहले क्या होगा, बाद में क्या होगा, उसके बारे में हमको याद रखना है। तो बस याद रखेंगे कि मेन जो चीज है वो बॉयलर है। क्लियर है? तो सबसे पहला क्या है, आपको एक कोल स्टोरेज बनाना होगा। आपको पता है कि thermal power plant में जब हम लोग कोयला जलाते हैं तो काफी मात्रा में कोल हमको जरूरत पड़ता है। ठीक है, आप नोटिस किए होंगे कि thermal power plant का जो मेन फ्यूल होता है वो कोल होता है, क्योंकि आपको बताया था कि 85% जो इंडिया में thermal power plant है वो सारा का सारा जो बेस्ड है वो therm-, coal based thermal power plant है। बाकी बात और जो भी बचा खुचा thermal power plant होगा उसमें हो सकता है नेचुरल गैस के मदद से हम लोग काम करते होंगे। तो हम लोग सबसे पहला क्या करेंगे, एक कोल्ड स्टोरेज के लिए एक बड़ा सा एरिया सेलेक्ट करेंगे जिसको हम लोग कोल यार्ड कहते हैं। तो क्या होता है कि जहां पर कोयला का मात्रा ज़्यादा होता है वहां से हम लोग क्या करते हैं, कोल को मंगाते हैं। कैसे, तो ट्रेन के द्वारा, क्योंकि आपको एक दो ट्रक का जरूरत नहीं पड़ता है, वहां हजारों हजारों टन का जरूरत पड़ता है। तो हम लोग क्या करते हैं, कोल माइन से ट्रांसपोर्ट करते हैं रेलवे के द्वारा जो है कोयला को।
और कोल को स्टोर करने के लिए thermal power plant में एक बड़े से एरिया को कवर करना पड़ता है, उसको हम लोग कोल यार्ड कहते हैं। और लगभग 20 दिन का एक्स्ट्रा कोल वहां पर स्टोर रहता है, क्योंकि हो सकता है अगर ट्रांसपोर्टेशन में किसी तरह का ट्रबल आ जाए, हो सकता है रेलवे ब्लॉक हो जाए या किसी भी कारण, तो अगर आपके पास कोल नहीं रहेगा तो आप कैसे वाटर को स्टीम में कन्वर्ट करोगे। इसलिए स्टोरेज के रूप में 20 दिन का एक्स्ट्रा कोल स्टोर रहता है। तो एक बड़ा सा एरिया चाहिए, क्योंकि सॉलिड फ्यूल है, सॉलिड फ्यूल को रखने के लिए काफी बड़ा एरिया का जरूरत पड़ा। तो सबसे पहला क्या है, कोल स्टोरेज रहेगा। तो एक ब्लॉक बना देंगे, वहां पर कोल्ड स्टोरेज है। अब एरो दिखाएंगे, इसका मतलब कहीं से आ रहा होगा। क्लियर यहां तक हो रहा है। इसके बाद नेक्स्ट कोल्ड स्टोरेज के बाद से वहां से हम लोग क्या करेंगे, कोल हैंडलिंग प्लांट में ले जाएंगे। कोल हैंडलिंग प्लांट का मतलब होता है कि जो कोल होता है, चूंकि माइनिंग करके निकालते हैं तो उस माइनिंग के दौरान क्या होता है, उसमें बहुत सारा स्टोन भी आ जाता है, मेटल भी आ जाता है। तो कोल हैंडलिंग में क्या करते हैं, सबसे पहला जब कन्वेयर के थ्रू कोयला जाता है तो वहां पर डिडक्टर लगा रहता है, जो स्टोन डिडक्ट करता है, मेटल डिडक्ट करता है, तो उसको क्या, क्या करते हैं, पहले हटा दिया जाता है। फिर क्या होता है, वो जो कोल है वो आगे जाता है और उसको जो है क्रशिंग सेक्शन में भेज दिया जाता है, जहां पर कोल का जो है छोटा-छोटा पीसेस बना दिया जाता है। फिर उसको क्या करते हैं, आगे भेजते हैं पल्वराइज्ड सेक्शन में, वहां पर क्या करते हैं, उस कोल को पाउडर के रूप में कन्वर्ट कर दिया जाता है। तो क्लियर हो गया। तो यहां से आप देखे होंगे कोल्ड स्टोरेज है, फिर कोल हैंडलिंग प्लांट है। आपको याद होगा यूनिट वन में मैंने आपको thermal power plant बताया था। तो आपसे फिर से रिक्वेस्ट है कि आप उस लेक्चर को एक बार फिर से आप देख लेंगे कि कैसे काम करता है, क्योंकि उस सारे चीज में मैंने आपको डिस्क्राइब कर दिया था। क्लियर है? अदरवाइज जिसको याद होगा, क्योंकि आप बार-बार लेक्चर देखने से अच्छा आप अपने यादाश्त का कैपेसिटी को बढ़ाइए। तो आप नोटिस किए होंगे कि कैसे कोल्ड स्टोरेज था, फिर वहां से कन्वेयर के थ्रू कोयला जाता था, फिर क्रशिंग सेक्शन में जाता था, ग्राइंडिंग सेक्शन में, और फिर वहां से कोल को पल्वराइज्ड रूप में कन्वर्ट किया जाता था पाउडर के रूप में। यहां तक समझ में आ रहा? तो ये आपका पहला ये हो गया, फिर ये दूसरा हो गया। अब क्या हो गया, ये जो कोल है ये यहां पर एक भट्टी होगा जिसको हम लोग फर्नेस कहते हैं। तो कोयला यहां पर जाएगा, कहां पर, फर्नेस में। बॉयलर के अंदर ही फर्नेस लगा हुआ रहता है। अगर बॉयलर के अंदर फर्नेस लगा है तो ऐसे को इंटरनल फायर्ड बॉयलर कहेंगे। जब आपको नेक्स्ट लेक्चर में ये सारे कंपोनेंट के बारे में डिस्क्राइब करेंगे, जिसमें बॉयलर रहेगा, टाइप्स ऑफ बॉयलर, तो वहां और डिटेल बताएंगे। पर हम बार-बार आपको बता रहे हैं कि मेरा हर एक लेक्चर पूरे टॉपिक को कवर कर रहा है। आप अगर अच्छे से सुन रहे हैं तो पूरा यूनिट आपका बेहतरीन कवर हो रहा है और आपको कोई एक्स्ट्रा बुक या किसी चीज का जरूरत नहीं है। बस अच्छे से पूरे लेक्चर को सुनेंगे और खूब अच्छा से कॉपी बनाइए, बार-बार ये चीज बताता हूँ, ठीक है।
तो कोल्ड स्टोरेज से गया कहाँ, कोल हैंडलिंग में। क्यों गया पता चल गया कि जो भी उसमें मेटल होता है, स्टोन होता है, उसको डिडक्ट किया जाता है और पिक किया जाता है और फिर उसको क्या करते हैं, उसको ग्राइंडिंग सेक्शन में, क्रशिंग सेक्शन में भेज के फिर पल्वराइज्ड किया जाता है। अब बॉयलर के फर्नेस के पास चला गया, तो फर्नेस का मतलब हो गया भट्टी, जहां पर आग लगता है। तो आपको पता है कि कोई भी फ्यूल तभी जल सकता है जब उसको सफिशिएंट क्वांटिटी ऑफ एयर मिले। तो हम लोग क्या करते हैं, एक हॉट एयर को यहां से गुजारते हैं, ठीक है। तो ये एक, दो और ये दोनों मिलके यहां से कोल जाएगा, यहां से हॉट एयर आएगा और ये फर्नेस के सेक्शन में तीन, यहां पर क्या होगा, आग लगेगा। इतना बात समझ में आ रहा है। अब ये हॉट एयर आया कहां से बाद में बताएंगे, पर अभी याद रखना है कि यहां पर कोल का डस्ट और हॉट एयर दोनों जो है इस फर्नेस के पास आके मिला। यहां पर फर्नेस लगा है। अब सोचिए जैसे ही फर्नेस में आग लगा तो large amount of heat energy generate हुआ। अब जैसे हीट एनर्जी जनरेट हुआ तो बॉयलर के अंदर क्या रहता है, तो बॉयलर के अंदर जो है वाटर रहता है। क्लियर है? तो बॉयलर के अंदर जो वाटर है उस वाटर को क्या करेगा, गर्म करेगा। तो वाटर क्या करेगा, इस हीट को एब्जॉर्ब करेगा and converted into the steam. तो यहां से बॉयलर जो है स्टीम में कन्वर्ट होगा। इतना समझ में आ रहा है? अब जब ये स्टीम में कन्वर्ट होगा तो इस स्टीम को देखिए यहां पर, तो यहां से आप क्या करेंगे, तीन नंबर हो गया, यहां पर आप चार नंबर दे दीजिए। बॉयलर से क्या हुआ, स्टीम निकला, ठीक, स्टीम निकला। अब ये जो स्टीम है कहां जाएगा, सुपर हीटर में जाएगा। सुपर हीटर क्या है, तो अब यहां से ध्यान से सुनेंगे, वापस चलते हैं। तो तीन के पास क्या है, तीन के पास फर्नेस लगा हुआ है, बॉयलर में फर्नेस है। तीन के पास क्या है, बॉयलर में फर्नेस है। ये आपको समझाने के लिए block diagram में बस आपको जितना चीज दिखाना उतना ही दिखाना है। ये सिर्फ आपके एक्स्ट्रा के लिए कि तीन के पास हम किसको एज्यूम कर रहे हैं, तो फर्नेस रहेगा जो बॉयलर के अंदर रहेगा, तो इंटरनल पार्ट को नहीं दिखाना है, ठीक है। अब देखो जो फर्नेस हुआ इसमें तो आग लगा, तो कोयला का जो है एश पार्टिकल तो बचेगा ही बचेगा। तो जो एश बच रहा है उसको हम लोग क्या किए, यहां से कलेक्ट कर लिए, उसको कहेंगे एश हैंडलिंग प्लांट। क्लियर है? तो जो कोयला का राख बचा है उसको यहां पर कलेक्ट कर लिए, उसको क्या किए, वो जो राख पार्टिकल्स बचा था उसमें फिर क्या करते हैं, और भी बहुत सारा वाटर ये सब मिला के उसको सॉलिड बनाने का कोशिश करते हैं। अदरवाइज वो डस्ट पार्टिकल रहेगा तो फिर एयर के संपर्क में आने से एयर पॉल्यूशन ज़्यादा करेगा। तो उसी को वहां पर एश हैंडलिंग प्लांट होगा, एक जगह जाके इकट्ठा हो जाता है।
फिर उसको क्या कहते हैं, एश स्टोरेज। अब जो कोयला का राख बचा है उसको आप ऐसे नहीं छोड़ सकते, उसको भी स्टोरेज करना पड़ता है और फिर उस कोयला का जो एश बचा है उसको कहीं ना कहीं यूज करते हैं, और नहीं तो thermal power plant में ही उसको डिस्पोजल किया जाता है। तो मैक्सिमम क्या होता है, इसका यूज होता है रिसाइकलिंग टाइप का। तो इसको बहुत सारे सीमेंट इंडस्ट्रीज में भेज दिया जाता है, जहाँ ईटा बनता है वहाँ भेज दिया जाता है, या जहाँ रोड बन रहा है वहाँ उसके बेस बनाने के लिए भेज दिया जाता है। तो इस तरह से आप इसको पहले स्टोर कर लेते हो और फिर इसका देखो एरो दिखा रहे हैं कि इसको ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है जहाँ इसका नीड होता है। तो I think आपको यहाँ तक समझ में आ रहा होगा। तो इसको मैं हम जो है पाँच नंबर दे देते हैं। क्लियर? ये पूरा सेक्शन को पाँच नंबर दे दिए। आपको block diagram में वन टू थ्री नहीं समझाना है, बस आपको समझाने के लिए ये सब नंबरिंग कर रहा हूं और इसी तरह से आपको भी याद रखना है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट, बॉयलर से क्या हो गया, स्टीम निकला। ध्यान दीजिएगा, बॉयलर से जो है वह स्टीम निकला। अब ये स्टीम कहाँ जाएगा, सुपर हीटर में जाएगा। तो आप नोटिस करेंगे कि दो चीज, कोयला आया, हॉट एयर आया, दोनों मिला, वहां पर जला, वाटर को स्टीम में कन्वर्ट किया और जो एश पार्टिकल था उसको एश हैंडलिंग प्लांट में भेज दिए। तो फिर क्वेश्चन उठता है, सर बॉयलर से धुआं गया कहाँ? तो बॉयलर से जो धुआं है उसको देखो इधर दिखा रहे हैं एरो में, हालांकि धुआं हमेशा ऊपर रहेगा, पर चूंकि ये ग्राउंड सरफेस है, यहां ध्यान दीजिएगा, ये जो block diagram बन रहा है ये वर्टिकल एक्सिस में नहीं बन रहा है, ये ग्राउंड सेक्शन पर बन रहा है और ग्राउंड सेक्शन पर सारा इक्विपमेंट लगा हुआ है, तो उसी इक्विपमेंट में आपको दिखा रहे हैं। तो ऐसा रियलाइज नहीं करिएगा, क्योंकि ग्राउंड सेक्शन को हम लोग वर्टिकल सेक्शन में दिखा रहे हैं, इसलिए डायग्राम जो है ऊपर नीचे आपको दिख रहा है। क्लियर है? तो यहां से जो फ्लू गैसेस है, ये देखिए फ्लू गैसेस है, ये बाहर निकला। अब ये फ्लू गैसेस जिसको हम लोग हॉट प्रोडक्ट गैसेस कहते हैं, जब कोयला को जलाएंगे तो कोयला को जलने के बाद उसमें काफी मात्रा में जो है हॉट एयर रहता है या हीट रहता है, तो उस हीट का हमको यूज करना है, क्योंकि आपको पता है कि आप इंजीनियरिंग कर रहे हो तो फाइनली आप चाहोगे कि मैक्सिमम आउटपुट ले ले फ्यूल से और मिनिमम एग्जॉस्ट करे। तो वही काम हम लोग ये कर रहे हैं कि बॉयलर से डायरेक्ट चिमनी में नहीं फेंक रहे, क्योंकि उस हॉट एयर में जो है, उस हॉट गैसेस में जो कोयला और एयर के संपर्क में आने से जो जला, जो प्रोडक्ट गैस है, उसमें काफी मात्रा में जो है हीट है। जैसे एग्जांपल से समझाता हूं, मान लीजिए हम अपने कॉलेज से घर जो है बाइक चला के आए, तो आप नोटिस करेंगे उसके इंजन में पेट्रोल जलता है और एयर दोनों का मिक्सचर जलता है। तो जब जलता है तो उससे एनर्जी बनता है और पिस्टन को ऊपर नीचे करता है, और फाइनली जो प्रोडक्ट गैस है वो एग्जॉस्टर साइलेंसर के थ्रू बाहर जाता है।
अगर आप मान लीजिए मेरे साइलेंसर पर पैर रख देते हैं तो आप नोटिस करेंगे कि आपका पैर जल जाएगा और आप वो देखेंगे कि साइलेंसर काफ़ी गर्म हो चुका है। तो सोचिए जो इंजन से, इतना छोटा सा इंजन से जो प्रोडक्ट गैस निकल रहा है उसमें इतना ज़्यादा हीट है, तो सोचो thermal power plant में तो टनों टन कोयला हम लोग जलाते हैं, तो प्रोडक्ट गैस में कितना ज़्यादा हीट ऐसे ही बाहर जा रहा होगा। तो हम लोग उसका क्या कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं? अगर मेरे साइलेंसर में गाड़ी, मेरे गाड़ी के साइलेंसर में आप जब गर्म है उसमें पानी डालेंगे तो आप नोटिस करेंगे वो स्टीम बन रहा है। तो सोचो इस हीट में भी तो कुछ ना कुछ क्वालिटीज होगा हीट का। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से अब स्टार्ट हो जाते हैं, इसको छः नंबर दे दिए। जो प्रोडक्ट गैस है, फ्लू गैसेस का यहाँ पर मतलब हो रहा है प्रोडक्ट गैस, जो जलने के बाद जो बचा हुआ गैस है उसको हम लोग क्या कर रहे हैं, प्रोडक्ट गैस या फ्लू गैसेस कह रहे हैं। क्लियर यहाँ तक हो रहा है? अब ये जो फ्लू गैसेस है इसको क्या कर रहे हैं, सुपर हीटर से गुजार रहे हैं। सुपर हीटर क्या है? तो सुपर हीटर एक ऐसा अरेंजमेंट है पाइप का जो स्टीम बनता है। तो ये जो स्टीम बना इसको अब स्मॉल डायमीटर के पाइप से गुजारते हैं जो बहुत सारा राउंड किया हुआ रहता है। और ये जो फ्लू गैसेस है, जैसे मान लीजिए ये राउंड आपका ट्यूब है, पाइप है और उसमें स्टीम है, तो ये आपका पाइप है, इसमें स्टीम है और इसके, और ये सारा का सारा जो है क्लोज्ड सेक्शन में रखें किसको, पाइप को। और सोचिए कि उस बड़े से क्लोज सेक्शन से ये जो धुआं है, प्रोडक्ट गैस, ये गुजर रहा है। तो ये जब गुजरेगा और उस पाइप में क्या है, स्टीम है, तो पाइप जो है वो मेटल का बना हुआ है और स्टीम उसके अंदर है और उसके चारों तरफ से क्या हो रहा है, ये धुआं गुजर रहा है। तो जब ये धुआं गुजरेगा तो इस स्टीम के क्वालिटी को क्या करेगा, और सुपीरियर कर देगा, और अच्छे कर देगा। और यहां से जो स्टीम निकलेगा उसको सुपर सेचुरेटेड स्टीम कहेंगे। समझ में आ रहा है कौन सा स्टीम कहेंगे? सुपर सेचुरेटेड स्टीम कहेंगे। इसका मतलब ऐसा स्टीम जिसका क्वालिटी क्या हो गया हो, और बढ़ गया होगा। यहां जो स्टीम निकला उसको ड्राई स्टीम कह रहे हैं। ठीक है, स्टीम भी तीन तरीका का, वेट, ड्राई और सुपर। आपके प्रेशर कुकर से जो स्टीम निकल रहा है उसमें आप नोटिस करते हैं जो स्टीम निकलता है उसमें वाटर मॉलिक्यूल्स आपको नेकेड आई से भी दिखता है, तो ऐसे स्टीम को वेट स्टीम कहते हैं। इसका मतलब कुछ वाटर मॉलिक्यूल्स भी कंस्टिट्यूएंट के रूप में रह जाए तो ऐसे को wet steam, W E T, wet steam. अगर उस, उसको फिर से गर्म किया जाए और उसमें वाटर मॉलिक्यूल्स क्या हो जाए, जीरो हो जाए, तो उसको कहेंगे ड्राई स्टीम। और ड्राई स्टीम को फिर से गर्म किया जाए तो वो जो स्टीम होगा उसको क्या कहेंगे, सुपर सेचुरेटेड स्टीम कहेंगे। यहां तक समझ में आ रहा है? तो ये छह से कहां गया, अब ये छह से पहुंच गया सात नंबर पर।
सात नंबर क्या है? तो सात नंबर टरबाइन है। टरबाइन क्या है? तो टरबाइन एक ऐसा मैकेनिकल डिवाइस है, याद रखना, टरबाइन एक ऐसा मैकेनिकल डिवाइस है जिसमें हम क्या करते हैं, स्टीम को इंजेक्ट करते हैं, डालते हैं, और जैसे स्टीम उस टरबाइन में जाता है तो वो उसके ब्लेड को रोटेट कराता है, और ब्लेड जब रोटेट करता है तो शाफ्ट को रोटेट कराता है, और शाफ्ट जो है इसको हम लोग कपल कर देते हैं। ध्यान देंगे, इसको क्या कर देंगे, कपल कर देंगे। कपल का मतलब जोड़ा। तो जोड़ा किसके साथ करते हैं? अल्टरनेटर के शाफ्ट के साथ कर देते हैं। और आपको पता है कि जब अल्टरनेटर जो है हाई स्पीड में रोटेट करता है तो वो अपने अंदर एक मैग्नेटिक फील्ड का जनरेशन कर देता है, मैग्नेटिक फील्ड बना देता है, और वहां से चार्ज का डेवलपमेंट होता है, और चार्ज जो है फ्लो करना स्टार्ट करता है। और अगर चार्ज फ्लो करने लगा तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, करंट कहते हैं। तो फाइनली ये जो है चार्ज फ्लो करने लगता है, ट्रांसफार्मर के पास दे देते हैं जिसमें स्टेप अप स्टेप डाउन कर किया जाता है, ठीक है। और फिर वहां से क्या है, वहां से उसको ट्रांसमिशन लाइन में छोड़ दिया जाता है। तो सात से कहां जाएगा, आठ पर जाएगा। कहां पर, अल्टरनेटर के पास। यहां तक बात समझ में आ रहा है? चलिए, अब ये जो प्रोडक्ट गैस है, ध्यान से सुनेंगे, ये जो प्रोडक्ट गैस है ये क्या किया, सबसे पहला सुपर हीटर को गर्म किया। सुपर हीटर में क्या आ रहा है, तो बॉयलर से जो स्टीम निकल रहा है उस स्टीम को, उस स्टीम के क्वालिटी को और सुपीरियर कर रहा है। फिर यहां से अब, अब ये जो सुपर हीटर है, आपको क्या बताया, ये सुपर हीटर ऐसे गोल है और इसके अंदर पाइप था, तो सोचिए क्लोज्ड सेक्शन के अंदर पाइप है और यहां से प्रोडक्ट गैस जा रहा है, तो वो क्या किया, सुपर हीटर को गर्म किया। फिर उसका प्रोडक्ट गैस आगे जाएगा तो वो कहां पहुंच जाएगा, इकोनोमाइजर में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखेंगे, आपको चार नंबर में डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है कि इकोनोमाइजर क्या होता है, ठीक है। तो इकोनोमाइजर में, इकोनोमाइजर का मतलब ही होता है इकोनॉमी को बढ़ाना। इसका मतलब thermal power plant में कंटिन्यूअस जो है वाटर को स्टीम में कन्वर्ट किया जाता है। अगर हम पानी को थोड़ा ज्यादा टेम्परेचर पर पहुंचा के बॉयलर के अंदर दे तो बॉयलर को कम काम करना पड़ेगा स्टीम को जनरेट करने के लिए। तो यहां से ध्यान दीजिएगा, अब यहां आ जाइए, मान लीजिए कोई रिवर है, तो रिवर से हम क्या किए, पानी को खींचे, डायरेक्ट बॉयलर में कभी नहीं देंगे क्योंकि उस पानी में जो है काफी मात्रा में गंदगी रहता है, साथ ही साथ मिनरल्स पार्टिकल रहता है। तो हम लोग क्या करते हैं, एक, एक बड़ा सा हाउस बनाते हैं, उसको कहते हैं वाटर ट्रीटमेंट चैम्बर। वहां पर वाटर को जो है प्यूरिफाइड किया जाता है, जिससे क्या है उसमें मड कचरा ये सब नहीं रहे, नहीं तो वो क्या करेगा बॉयलर के सरफेस में जमा होते जाएगा और फिर बॉयलर का एफिशिएंसी क्या करेगा, खराब कर देगा। तो यहां से हम क्या किए, रिवर से पानी को खींचे, that is called water treatment chamber. अब यहां से क्या है, पंप लगा हुआ है, क्लियर है? उसके बाद क्या है, फीड वाटर हीटर। ये जो पानी रहता है ये नॉर्मल टेम्परेचर पर रहता है, तो हमको क्या करते हैं, इसका टेम्परेचर को थोड़ा हाई कर देते हैं। ओके, इसके बाद ये आगे जाता है, आगे जाता है। और इकोनोमाइजर क्या है, तो इकोनोमाइजर भी एक तरह का पाइप है, बहुत सारा पाइप घुमा हुआ पाइप है, और फिर उस पाइप के चारों तरफ से क्या है, प्रोडक्ट गैस गुजर रहा है। तो सोचिए जो इकोनोमाइजर है वो तो मेटल का बना हुआ है और उसके चारों तरफ जो है प्रोडक्ट गैस गुजर रहा है, तो फिर प्रोडक्ट गैस क्या करेगा, इकोनोमाइजर के पाइप को गर्म करेगा, और उस पाइप में क्या है, यहाँ से जो पानी खींचे वो पानी गुजर रहा है, तो उस पानी का टेम्परेचर को क्या करेगा, बढ़ा देगा। समझ में आ रहा है? जैसे मान लीजिए गंगा के रिवर से 20 डिग्री का टेम्परेचर से वाटर को खींचा, पर जब वो इकोनोमाइजर से गुजर रहा है तो उसका टेम्परेचर हो सकता है पहुंच के 45 डिग्री 50 डिग्री पहुंच गया। तो सोचो अब हमको बॉयलर के अंदर पानी को 20 डिग्री से 100 डिग्री नहीं पहुंचाना पड़ेगा, कितना से, 50 से 100 पहुंचाना पड़ेगा। तो काफी कोयला का जो खपत होने वाला था, जो कंज्यूम होने वाला था, वो कम होगा। तो आपके बॉयलर का, आपके thermal power plant का इकोनॉमी क्या हो गया, बढ़ गया। तो यहां से क्या हो गया, वाटर को खींचा। इकोनोमाइजर क्या किया, तो इकोनोमाइजर एक ऐसा डिवाइस है जो बॉयलर के अंदर जो पानी डालते हैं उसके टेम्परेचर को बढ़ा देता है। किसके मदद से, प्रोडक्ट गैस के मदद से। तो ऐसे डिवाइस को क्या कहेंगे, इकोनोमाइजर कहेंगे। I think आपको समझ में आ रहा है। अब देखिए इकोनोमाइजर से क्या हो गया, यहां कोल्ड वाटर है, ये आपका कैसा है, कोल्ड वाटर है। अब इकोनोमाइजर से जब गुजरा तो इसका टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ गया, तो इसको हम हॉट वाटर के नाम से दे देते हैं। अब ये देखिए बॉयलर के अंदर डाल दिए, तो क्या क्या किए, तो वापस अब यहां से आइए, देखिए सुपर हीटर को आप 6 नंबर दिए, अब इकोनोमाइजर को आप 7 नंबर दे दीजिए। क्लियर हो रहा है? ये कहां से पानी खींच रहा है, तो यहां से खींच रहा है। क्लियर है? नहीं तो 7 नंबर आप यहां पर दे दो, यहां भी मत दो, 7 नंबर आप यहां पर दे दो, और इसको जो है 8 नंबर दे दो। क्लियर हो गया? अब ये जो प्रोडक्ट गैस है, ये देखिए अभी ऊपर जा ही रहा है बेचारा, पहले सुपर हीटर को गर्म किया, फिर इकोनोमाइजर को गर्म किया, अभी भी ताकत बचा हुआ है उसमें। अब सोचिए कोयला को जलाने के लिए कंटिन्यूअस जो है एयर चाहिए, और अगर एयर जो है ड्राई मिलेगा तो जो कंबसन टेक्स प्लेस करेगा वो काफी स्पीड में करेगा। आप देखे होंगे कि बरसात के सीजन में अगर लकड़ी कोयला को आप जलाते हो तो उसका कंबसन प्रॉपर नहीं होता, क्योंकि जो एयर रहता है उसमें ऑलरेडी मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा होता है। तो हम लोग क्या करते हैं, एयर प्री हीटर, ये क्या करता है, एक पंप है, इसको कहते हैं फोर्स ड्राउट फैन। ये क्या करता है, एटमॉस्फेयर से हवा को खींचा, हाई स्पीड से खींचा, और इसको क्या कहता है, एयर प्री हीटर में डाल दिया। तो एयर प्री हीटर भी क्या है, एक पतला सा पाइप है। तो हवा, ये पंप जो है, ये फैन जो है, वो हवा को खींचा, और एयर प्री हीटर क्या है, पाइप है, और उसमें हवा ये जो एटमॉस्फेयर से आया वो जा रहा है, और ये जो धुआं है ये इधर से ऊपर जा रहा है। तो सोचो कि जो पाइप है उसको फिर गर्म करेगा, और पाइप के अंदर क्या है, नेचुरल एयर है। अब नेचुरल एयर में जो भी वाटर मॉलिक्यूल्स होगा, चूंकि पाइप वो गर, ये जो प्रोडक्ट गैस है वो उससे गुजर रहा है, तो उस पाइप को क्या कर रहा है, गर्म कर रहा है। तो उस पाइप को अगर वो गर्म कर रहा है तो पाइप के अंदर जो एयर है जिसमें मॉइस्चर है वो क्या होगा, वो भी इवापोरेट हो जाएगा, उससे वाटर मॉलिक्यूल्स हट जाएगा और सिर्फ ड्राई एयर रहेगा। तो ये देखिए हॉट एयर। अब ये हॉट एयर को कहाँ भेज दिया, फर्नेस के पास। अभी समझ में आ रहा है, हॉट एयर को क्या किया, फर्नेस के पास। तो ये नौ नंबर हो गया। अब जो, अब जो प्रोडक्ट गैस है उसको कहीं नहीं भेजते, अब डायरेक्ट क्या है, एक फैन लगा देते हैं, इसको कहते हैं induced draft fan. Induced draught fan ये क्या कहता है, प्रेशर डिफरेंस बनाता है, क्योंकि एटमॉस्फेयर में हवा है और उसका भी प्रेशर है, तो और चिमनी से जो प्रोडक्ट गैस निकलेगा उसका भी प्रेशर होना चाहिए। अगर एटमॉस्फेयर का प्रेशर ज़्यादा है और चिमनी से जो प्रोडक्ट गैस निकल रहा है उसका प्रेशर कम है, तो पता चलेगा कि जो प्रोडक्ट गैस है वो चिमनी के थ्रू बाहर जा ही नहीं पा रहा है। तो ये जो इंड्यूस्ड फैन है ये प्रेशर के डिफरेंस को क्रिएट करता है। क्लियर? अब यहाँ से जो है चिमनी बना हुआ रहता है, लंबा सा बड़ा हाइट वाला, इसलिए बनाया जाता है कि जो प्रोडक्ट गैस है, जो उसमें गैसियस पार्टिकल, जो डस्ट पार्टिकल है, वो काफ़ी हाइट पर इसलिए टावर बनाया जाता है, उसका चिमनी बनाया जाता है कि वो लार्ज एरिया में जाके स्प्रे हो, किसी पर्टिकुलर एरिया पर नहीं हो, नहीं तो वहाँ को पॉल्यूट कर देगा। तो यहाँ से फाइनली चिमनी के थ्रू एटमॉस्फेयर में छोड़ दिया जाता है। क्लियर हो गया? अब चलिए, अब टरबाइन से जो काम किया, यहाँ पर जो टरबाइन लगा है पहला कैसा रहेगा, वो हाई प्रेशर टरबाइन, फिर इंटरमीडिएट और फिर लो टरबाइन। देखिए यहाँ पर आप हमेशा याद रखेंगे, ऐसे छोटा से बड़ा बनाएंगे। छोटा से बड़ा बनाने का मतलब है कि यहाँ अगर छोटा है तो यहाँ का प्रेशर ज़्यादा है, धीरे-धीरे इसका प्रेशर कम होते जा रहा है। तो टरबाइन आप ऐसे ही बनाएंगे। क्लियर है? अब टरबाइन क्या किया, रोटेट किया, इसमें बहुत सारा ब्लेड लगा हुआ रहता है, इस तरह से, इस तरह से ब्लेड लगा हुआ रहता है। आपको सारा यूनिट वन में जब thermal power plant पढ़ाए थे तो उसमें बताए थे, आप एक बार जरूर उसको देखेंगे, ठीक है। अब टरबाइन से क्या हो गया, टरबाइन में स्टीम इसको रोटेट किया। अब जो स्टीम है उसको क्वालिटी थोड़ा कम हो गया, मतलब उस स्टीम में भा-, भा-, स्टीम भी है, वाटर वेपर भी है, तो इसको कहेंगे एग्जॉस्ट स्टीम। तो एग्जॉस्ट स्टीम को क्या किए हम लोग, कंडेंस किए, ठंडा किए।
अब ये जो एग्जॉस्ट स्टीम है ये भी पाइप के थ्रू आता है, और ये कंडेंसर में क्या है, रिवर से पानी को खींचे, उसमें पानी भरा हुआ है। तो सोचिए किसी टंकी के अंदर पानी भरा हुआ है और ये जो एग्जॉस्ट गैस है उसमें पाइप लगा हुआ है, ठीक। तो पाइप तो नो डाउट स्टीम है तो वो गर्म होगा, पर वो जो टंकी है उसमें ठंडा पानी है तो वो क्या करेगा, उसके स्टीम के टेम्परेचर को कम कर देगा। फिर बच्चा के मन में क्वेश्चन आता है कि सर डायरेक्ट इसको बॉयलर के अंदर क्यों नहीं भेज देते? इसलिए नहीं भेजते हैं क्योंकि बॉयलर के अंदर जो है वाटर वो स्टीम बनने के लिए तैयार है, और यहाँ पर वाटर भी रहता है और स्टीम भी रहता है। इसका प्रेशर अलग है, इसका प्रेशर बहुत अलग है, तो दोनों का प्रेशर मैच नहीं करता है। दूसरा बात, जो पंप हम लोग यूज करते हैं वो किसी एक ही चीज को भेज सकता है, या तो वाटर को या तो गैस को। ऐसा कोई पंप नहीं बना है कि जो वाटर को भी खींचे और गैस को भी खींचे। क्लियर है? तो इसलिए हमको एक फेज में बनाना पड़ता है, तभी तो ये पंप खींचेगा। क्लियर है? तो इसको कंडेंस किया जाता है। अगर वहां कंडेंस का रेट कम होता है तो उसको कूलिंग टावर में भेज दिया जाता है। कूलिंग टावर में क्या होता है, एक बड़ा सा टावर होता है और उस टावर में जो स्टीम एग्जॉस्ट स्टीम होता है उसको स्प्रे किया जाता है, जिससे कि वो ज़्यादा स्पीड में जो है ठंडा हो। तो कूलिंग टावर से भी निकल गया, अगर कंडेंसर से ही हो गया तो डायरेक्ट यहीं से फीड कर दो, नहीं तो कूलिंग टावर में उसको भेज दीजिए और फिर वहां से ठंडा करके फिर पंप के मदद से इकोनोमाइजर में गुजारिए। देखिए जो वाटर रिवर से ले रहे हैं वो वही रिवर ले रहे हैं जो एक्स्ट्रा है। रिपीट कर रहा हूं, जरा ध्यान से सुनेंगे। क्या कह रहा है कि जो टरबाइन से आपका स्टीम निकल रहा है उसको तो हम लोग ठंडा करके वापस रिसाइकल कर रहे हैं। ये देखिए यहां से वापस रिसाइकल कर रहे हैं। पर क्या होता है, कुछ कूलिंग टावर में जो है वेपर बन के बाहर निकल जाता है, तो क्या होता है कि जो वाटर है वो कम पड़ जाता है, तो हम लोग को क्या करना पड़ता है, वापस रिवर से खींच के भेजना पड़ता है। और फाइनली ये यहाँ से जो अल्टरनेटर रहता है, ये इलेक्ट्रिसिटी बनाया, ट्रांसमिशन लाइन के थ्रू इसको भेज देते हैं, और बीच में बहुत सारा सब स्टेशन होता है जहां पर स्टेप अप स्टेप डाउन किया जाता है। तो I think आपको thermal power plant का block diagram जो है कुछ समझ में आ चुका होगा। इसको क्या करना है बाबू, बस एक दो बार लेक्चर को और अच्छे से सुनना है और कुछ नहीं करना है। जो जो बात बता रहा हूँ ना, कैसे कैसे एरो जा रहा है, कनेक्शन कैसा रहा, वो आपको दो तीन बार करना पड़ेगा, तभी जाके ये याद होगा। तो पहला क्या रहेगा, coal storage, coal handling, boiler. यहां से जो कोल है उसका ऐश निकलेगा, यहां से बाहर चला जाएगा। बॉयलर से जो स्टीम निकलेगा उसको सुपर हीटर से गुजारेंगे, फिर टरबाइन के पास जाएगा, टरबाइन को रोटेट करेगा, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगा, ट्रांसमिशन लाइन में जाएगा। टरबाइन से जो एग्जॉस्ट स्टीम है उसको ठंडा करेंगे, एक फेज में लाने का कोशिश करेंगे। चूंकि यहाँ ये स्टीम के रूप में है, मतलब भाप के रूप में, तो उसको ठंडा करके क्या करेंगे, वाटर के रूप में लाएंगे, कंडेंस्ड करेंगे। और फिर क्या करेंगे, इसको वापस फीड करेंगे, कहाँ, बॉयलर के अंदर। तो बॉयलर के अंदर डायरेक्ट नहीं करेंगे, किसके थ्रू गुजारेंगे, इकोनोमाइजर। इकोनोमाइजर क्या करेगा, तो उसके टेम्परेचर को बढ़ा देगा। वाटर जो है 20 डिग्री 30 डिग्री उसके टेम्परेचर को 50 तक पहुंचा दिया। फिर यहाँ से इकोनोमाइजर से ये हॉट गैस जो है, हॉट वाटर जो है बॉयलर के अंदर चला गया। अब बॉयलर से जो प्रोडक्ट गैस निकला वो सुपर हीटर को गर्म करेगा, इकोनोमाइजर को गर्म करेगा, एयर प्री हीटर को करेगा और फिर चिमनी के थ्रू बाहर चला जाएगा। ठीक है, तो चलिए आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक आप लोग मन लगा के पढ़ते रहिए और इसको अच्छे से नोट डाउन कर लेंगे। ठीक है, चलिए थैंक यू।